आज की इंफॉर्मेटिव वीडियो में आपका बहुत बहुत हार्दिक स्वागत करता हूं। और आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि पावर ऑफ compound interest क्या होती है। बचपन से हम सुनते आ रहे हैं कि compound interest विश्व का आठवां अजूबा है। ध्यान रखिए, केवल चीज़ों को सुनना इंपॉर्टेंट नहीं है, उस पर अमल करना भी बहुत इंपॉर्टेंट है। और इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि वर्तमान में आपकी आय कितनी है। यदि आप सही तरीके से अपनी इनकम को मैनेज करना सीख जाएं तो बहुत कम समय में आप भी करोड़पति बन सकते हैं। बहुत सारे लोग saving तो करते हैं, लेकिन उनको ये नहीं पता कि उस saving को इन्वेस्ट कैसे करना है। आज हम इसी बात पर बात करने वाले हैं और इस बात को समझाने के लिए मैं छोटी सी कहानी यहाँ पर आपको सुनाता हूँ। ये तीन दोस्तों की कहानी है। तीन दोस्त थे, राम, श्याम और मोहन। एक ही कॉलेज से पास आउट हुए और अच्छे से सभी ने अपनी योग्यता को हासिल किया, लेकिन उसके बावजूद भी, सेम डिग्री होने के बावजूद भी उनकी पर्सनल एबिलिटी में बहुत ज़्यादा अंतर था। और बचपन से ही वो जानते थे कि compound interest is the eighth wonder of the world, विश्व का आठवां अजूबा है compound interest. और ये बात सब लोग जानते हैं, लेकिन बात जानना केवल काफ़ी नहीं है। जब तक आप उस बात पर अमल नहीं करेंगे तब तक आपको रिजल्ट मिलने वाले नहीं हैं। और पर्सनल एबिलिटी के आधार पर जब वो तीनों दोस्त अपने करियर में अपनी जॉब पर गए तो उनको सैलरी बिल्कुल डिफरेंट मिली। राम एक बिलो एवरेज स्टूडेंट था, इसीलिए उसकी सैलरी जो थी वो twenty five thousand rupee per month थी। श्याम एक एवरेज स्टूडेंट था और उसकी योग्यता राम से कहीं ज़्यादा बेहतर थी, इसलिए उसकी सैलरी पचास हज़ार रुपये मिली। और मोहन बहुत इंटेलिजेंट था, जिसकी वजह से उसकी सैलरी एक लाख रुपए हुई। क्योंकि हर एक व्यक्ति की पर्सनल एबिलिटी डिफरेंट होती है। और ये देखा भी गया है, जब कैंपस सिलेक्शन होता है ना, तो सेम क्लास के बच्चों को सबको अलग-अलग सैलरी पर हायर किया जाता है। लेकिन आपको देखकर लग रहा होगा कि ये जो मोहन है ना, इसकी सैलरी सबसे हाई है और ये लाइफ में बहुत समृद्ध रहने वाला है, ये एक एवरेज रहने वाला है और ये हमेशा पुअर रहने वाला है। दोस्तों, कभी भी इस बात से फ़र्क नहीं पड़ता कि आप वर्तमान में कितने पैसे कमाते हैं, फ़र्क इस बात से पड़ता है आप उसको कैसे सेव करते हैं और कैसे इन्वेस्ट करते हैं। और इनमें से तीनों दोस्तों ने ही बचपन से सुना था कि compound interest आठवां अजूबा है, लेकिन राम और श्याम क्योंकि वो मिडिल और एवरेज फैमिली में आते थे तो उन्होंने कहा हम अपनी इनकम का बीस परसेंट बचाएंगे। यही बात श्याम ने भी डिसाइड की। लेकिन मोहन ने कहा कि मेरी सैलरी आज भी अच्छी है और मेरा भविष्य भी अच्छा होने वाला है, मैं हमेशा अपनी लग्जरी लाइफ को जीऊँगा और मेरे पास एक अच्छी इनकम है। तो इन्होंने बीस परसेंट saving की और ये बीस परसेंट saving कितनी होती है, अगर राम की saving को हम कैलकुलेट करें ट्वेंटी परसेंट के हिसाब से तो ये पाँच हज़ार रुपये पर मंथ इसने saving करना शुरू किया। और श्याम क्योंकि इसका दोस्त था तो इसने भी कहा मैं भी बीस परसेंट ही बचाऊंगा, लेकिन इसकी सैलरी डबल थी इससे, इसलिए इसकी saving दस हज़ार रुपये पर मंथ थी। फ्रेंड्स, एक बात को ध्यान रखिएगा, मैंने कहा था कि कोई फर्क नहीं पड़ता आप कितने बचाते हैं, फर्क पड़ता है कि आप कैसे निवेश करते हैं। और हर व्यक्ति इस बात को जानता है कि अगर आप saving को अपने ही पास रखते रहेंगे तो वो हमेशा प्लस के रूप में काम करेगी, मतलब हर महीने दस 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 हज़ार रुपये जुड़ते चले जाएंगे। लेकिन अगर आप उसको इन्वेस्ट करेंगे तो उस investment पर आपको एक परसेंटेज ऑफ इंटरेस्ट भी मिलने वाला है। आप जानते हैं कि अगर मैं saving bank account में पैसा डालता हूँ, राम जानता है कि saving account में डालता हूँ तो साढ़े तीन से चार परसेंट का उसको ब्याज मिलेगा, एफडी करता हूं तो पाँच से सात परसेंट का ब्याज मिलेगा। लेकिन अगर मैं इसको SIP systematic investment plan के थ्रू निवेश करता हूं, किसमें, Mutual fund में या किसी भी अपना Share Market में या स्टॉक्स में, तो मैं ज़्यादा अच्छे पैसे कमा सकता हूं। राम इस बात को अच्छे से जानता था, जानते तो ये भी थे, पर जानना और अमल करना दोनों अलग बातें हैं। फाइन, तो देखते हैं क्या कैलकुलेशन रही। राम ने पाँच हज़ार रुपये महीना सेव करना शुरू किया और एक साल में, मतलब बारह महीने में अगर कैलकुलेशन की जाए तो पाँच हज़ार के हिसाब से बारह पंजे साठ, साठ हज़ार रुपये इसने बचाए और यहाँ पर इसने दस हज़ार रुपये के हिसाब से एक लाख बीस हज़ार रुपये बचाए। आप यहाँ देख पाएंगे राम ने जो दस हज़ार saving की, इसकी saving एक लाख बीस हज़ार हुई, लेकिन श्याम ने जो saving की दस हज़ार रुपये, उसकी saving एक लाख बीस हज़ार रुपये हुई, जबकि राम ने जो saving की वो saving तो साठ हज़ार थी, पर उस पर मिलने वाला जो compound interest हमने कैलकुलेट किया था कि लगभग बारह परसेंट का रिटर्न हम एक्सपेक्ट करते हैं कि राम यहाँ पर कमा रहा होगा। और ये रिटर्न जो कमा रहा है बारह परसेंट का, इसकी कैलकुलेशन कैसे करते हैं, यहाँ मैं आपको एक फार्मूला बताता हूँ कि compound interest की पावर क्या होती है और उसको कैसे कैलकुलेट किया जाता है। उसके लिए सिंपली आप गूगल पर सर्च कीजिए, आप गूगल पर सर्च कीजिए compound interest. तो जब आप compound interest calculator सर्च करेंगे तो आपकी स्क्रीन पर compound interest का Calculator यहाँ पर आ जाएगा और आप देखेंगे यहाँ पर बहुत सारे Calculator दिए हैं। तो यहाँ पर हम एक Calculator को सिलेक्ट करते हैं और चेक करते हैं कि compound interest की पावर हमें क्या सिखाती है और क्या बताती है। देखिए यहाँ पर एक फॉर्मेट दिया हुआ है। इस फॉर्मेट में आजकल क्या है, किसी चीज़ को कैलकुलेट करने के लिए फार्मूलाज और मैथमेटिक कैलकुलेशन करने की जरूरत नहीं है, आप ऑटोमेटिक कैलकुलेशन कर सकते हैं। ये compound interest calculator है, तो यहाँ पर हम सिंपल एक compound interest या सिंपल इंटरेस्ट कैलकुलेट कर सकते हैं। हम compound interest कैलकुलेट करते हैं और ये मानते हैं कि हर महीने वो पाँच हज़ार रुपये डिपॉजिट कर रहा है, मतलब इनिशियल डिपॉजिट उसने कुछ नहीं डाला, पहले महीने सैलरी आई तो उसने पाँच हज़ार रुपये डालना शुरू किया। इसका मतलब जब यहाँ पर हमने इनिशियल बैलेंस हमने जीरो कर दिया और एक एक करके देखते हैं कि उसको मिलने वाला रिटर्न कितना है। मान लेते हैं उसको मिलने वाला जो रिटर्न है वो बारह परसेंट है और बारह परसेंट के ईयरली रिटर्न से उसको पैसा मिलता है और कैलकुलेट करते हैं कि पहले साल में उसको कितना पैसा मिलेगा। बारह महीने की कैलकुलेशन हम लोग यहाँ लगाते हैं और ये जो कैलकुलेशन है मंथली कैलकुलेट हम कर ही रहे हैं इसको। और आगे चलते हैं, देखते हैं इनिशियल अमाउंट डिपॉजिट मैंने आपको बताया है कि ये पाँच हज़ार रुपये महीने जमा करता है। तो देखते हैं कि कितना अमाउंट होने वाला है। और यहाँ पर at the end of the month, क्योंकि सैलरी उसको महीने के एंड में मिलती है तो at the end of the month उसको मिलता है पैसा। तो यहाँ कैलकुलेट करते हैं, तो यहाँ पर आपके सामने कैलकुलेशन आ जाएगी। देखिए राम ने केवल कितना पैसा जमा किया, साठ हज़ार रुपये। मतलब यहाँ पर अगर राम की investment देखेंगे तो साठ हज़ार रुपये, पाँच हज़ार रुपये महीने के हिसाब से, लेकिन बारह परसेंट के रिटर्न से इसको तीन हज़ार चार सौ बारह रुपये इंटरेस्ट मिला और इसका जो कैपिटल था वो तिरसठ हज़ार चार सौ बारह रुपये हो गए। ये मैंने एक साल की कैलकुलेशन ली है। वापस चलते हैं अपनी स्क्रीन पर और देखते हैं कि आने वाले समय में इसके पैसे कितने होने वाले हैं। तो पहले साल में राम के पैसे कितने हो गए, तिरसठ हज़ार, और इसके एक लाख बीस हज़ार, क्योंकि ये दस हज़ार रुपये अपने पास ही बचा कर रख रहा है। और नेक्स्ट ईयर श्याम के पैसे कितने हो गए, दो लाख चालीस हज़ार, क्योंकि दस दस हज़ार रुपये हर महीने बचाएगा तो चौबीस महीने में दो लाख चालीस हज़ार रुपये। और ये पाँच हज़ार रुपये बचा रहा था, तो यहाँ पर compound interest की पावर लगने के बाद इसका अमाउंट हो गया एक लाख चौंतीस हज़ार आठ सौ सड़सठ रुपये। ठीक है, और यही बात अगर हम पाँच साल में कैलकुलेट करते हैं ना, तो यहाँ पर पैसा सिर्फ प्लस हो रहा है और यहाँ पर क्या हो रहा है, पैसा मतलब आपका प्रिंसिपल प्लस उसका compound interest, दोनों चीज़ें जुड़ती जा रही हैं। तो पांचवें साल में इसका चार लाख तिरासी हज़ार, चार लाख आठ हज़ार तीन सौ पचास रुपये हो जाएगा। और यही कैलकुलेशन यदि हम दस साल के लिए करते हैं तो श्याम के पास बारह लाख रुपए होंगे और इसके पास ग्यारह लाख पचास हज़ार एक सौ तिरानवे। ध्यान से अगर आप देखें तो राम ने श्याम से आधे पैसे इकट्ठे किए हैं, सिर्फ पाँच हज़ार रुपये महीना, लेकिन उसके बावजूद भी यहाँ आपको डिफरेंस कम दिखेगा। मतलब छः लाख रुपए यहाँ पर जमा किए, लेकिन उसके ग्यारह लाख पचास हज़ार एक सौ तिरानवे हो गए। पंद्रह साल की कैलकुलेशन अगर हम देखते हैं तो यहाँ पर इसके अट्ठारह लाख रुपए हुए और यहाँ पर इसका अमाउंट चौबीस लाख अट्ठानवे हज़ार हो गया, जबकि इसने केवल नौ लाख रुपए जमा किए थे। और यहाँ पर बीस साल बाद हम देखते हैं तो चौबीस लाख रुपए और इसके पास उनचास लाख छियालीस हज़ार रुपए। इसे कहते हैं power of compound interest. पच्चीस साल में कैलकुलेशन देखेंगे तो यहाँ तीस लाख रुपए और यहाँ पर इससे तीन गुना लगभग पैसे हो गए, तिरानवे लाख चौरानवे हज़ार दो सौ तैंतीस रुपये। और यही कैलकुलेशन हम तीस साल में करते हैं तो श्याम, श्याम के पास केवल छत्तीस लाख रुपए होंगे और राम के पास एक करोड़ चौहत्तर लाख सात, चौहत्तर हज़ार सात सौ बीस रुपये इतने इनके पास होंगे। मतलब ये व्यक्ति केवल अट्ठारह लाख रुपए डिपॉजिट करके करोड़पति बन गया होगा। अब आप में से बहुत सारे लोग एक प्रश्न करेंगे, मुझे कमेंट बॉक्स में भी लिखकर बोलेंगे, वीडियो को पहले ध्यान से आप देख लीजिएगा फिर आप कमेंट लिखिएगा कि सर हम तीस साल तक इंतजार करेंगे। नहीं फ्रेंड्स, यहां पर मैंने आपको बताया आप केवल पांच हजार रुपए पर मंथ जमा कर रहे हैं और जैसे जैसे आप लाइफ में आगे बढ़ेंगे आपकी इनकम भी बढ़ेगी और इनकम बढ़ने के साथ साथ हो सकता है अगले कुछ महीनों बाद आप सात हज़ार रुपये जमा करें, हो सकता है आपकी सैलरी और बढ़ जाए, फिर आप दस हज़ार रुपये जमा करें और आगे आप बढ़ जाएं, फिर बीस हज़ार रुपये जमा करें, क्योंकि एक डिसिप्लिन आपने मेंटेन कर लिया पैसे को डिपॉजिट करने का। और जैसे जैसे इनकम बढ़ती जाएगी आप पैसा बढ़ाते जाएंगे, saving बढ़ाते जाएंगे और उसी रेशो में नंबर ऑफ ईयर्स यहाँ घटते चले जाएंगे। अगर यही काम श्याम करता ना तो इसका लगभग साढ़े तीन करोड़ से भी ज़्यादा रुपये होते, लेकिन इसने केवल compound interest की पावर को नहीं समझा, पैसे को समझा कि मुझसे ज़्यादा बेहतर मेरे पैसे को कौन सेव कर सकता है, और इसने पैसे को अपने पास रखा। यहाँ पर एक बात समझना बहुत ज़रूरी है कि compound interest ना वो शुरुआत में तो बहुत छोटा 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 अमाउंट हमें इंटरेस्ट के रूप में मिलता है और हमें लगता है कोई खास बेनिफिट नहीं हो रहा है। लेकिन जैसे जैसे हम लॉन्ग टर्म में जाते हैं तो compound interest की पावर हमें दिखाई देती है। देखिए हम एक बार कैलकुलेशन पर दोबारा देख लेते हैं Calculator पर, ये आपको और अच्छे से बेहतर समझा पाएगा। मान लो यही कैलकुलेशन मैं एक बार दोबारा करता हूं, मैंने इनिशियल बैलेंस कुछ नहीं डाला। आपके मन में एक प्रश्न और था कि सर 30 साल का इंतजार कौन करेगा? तो फ्रेंड्स बहुत सारे लोग अपनी लाइफ में saving करने के लिए इनिशियल अमाउंट भी डालते हैं, 2 लाख, 4 लाख, 5 लाख, 8 लाख, 10 लाख। इसका बेनिफिट भी आपको बहुत ज़्यादा होता है। आप कितना इनिशियल अमाउंट डालते हैं उस पर भी डिपेंड करता है। मान लेते हैं 12% का रिटर्न आपको मिल रहा है और आपने यहाँ पर 30 साल के लिए जो डाला है, इसका मतलब 360 महीने के लिए आपने पैसा डिपॉजिट किया है और सिर्फ पाँच हज़ार रुपये पर मंथ आप डिपॉजिट कर रहे हैं, तो at the end of the month आप कर रहे हैं। तो यहाँ पर हम कैलकुलेशन को जब चेक करेंगे ना, कैलकुलेट करेंगे, तब आपको पता लगेगा आपका लगभग 30 साल में कितना रुपया गया। 30 साल में आपने जो डिपॉजिट किया वो हुआ केवल 18 लाख रुपए। मैंने कितना कहा था कि 30 साल में आपका इनिशियल अमाउंट जो है वो 18 लाख रुपए डिपॉजिट हुआ, जबकि आपको इस 18 लाख रुपए पर इंटरेस्ट जो मिला वो है एक करोड़ छप्पन लाख चौहत्तर हज़ार आठ सौ बीस और टोटल आपका जो फाइनेंस फंड हो गया वो कितना आ गया आपके सामने, यहाँ देखिए एक करोड़ चौहत्तर लाख चौहत्तर हज़ार आठ सौ बीस रुपये। ये है power of compound interest. जितने लंबे समय पर आप जाएंगे उतना ज़्यादा आपको बेनिफिट हो पाएगा। आइए इसको मैं एक ग्राफ के माध्यम से भी आपको समझाता हूं कि देखिए अगर ग्राफ की कैलकुलेशन हम देखेंगे ना तो ये अमाउंट कैसे और कितना हो गया है। यहाँ पर हमने एक टेबल के रूप में देखा, ये टेबल आप देखिए कि यहाँ पर आपका क्या आ गया कि इनिशियल अमाउंट सिर्फ साठ हज़ार रुपये महीने जमा कर रहे हैं, ये आपका इंटरेस्ट आ गया और टोटल आपका फाइनल अमाउंट आ गया। अगर मैं इसको एक ग्राफ की कैलकुलेशन के रूप में देखूँ ना तो मैं समझ पाऊंगा कि मुझे कितना इंटरेस्ट मिल रहा है। देखिए ग्राफ की कैलकुलेशन को हम देखते हैं। अगर इस ग्राफ को आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पर आपको दिखाई देगा कि जो आपका इनिशियल अमाउंट डिपॉजिट है वो पाँच पाँच हज़ार करके बढ़ा है, मतलब हर साल साठ हज़ार, एक लाख बीस हज़ार, फिर इसी तरह से बढ़ते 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 आपका अट्ठारह लाख का अमाउंट हुआ है। लेकिन जो इंटरेस्ट का फ्लो है वो बहुत तेज़ी से बढ़ता चला गया। फ्रेंड्स compound interest की जो पावर है ना वो आपको लार्ज नंबर ऑफ ईयर्स में ज़्यादा मिलती है। इसीलिए हमेशा जब भी आप निवेश करें तो लंबे समय के लिए निवेश करें, बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाला है आपकी लाइफ में। ये बात मैं आपको कहना चाहता हूँ। यदि आप इस बात को ठीक से समझ लेते हैं तो इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आपकी वर्तमान आय क्या है। मैंने आपसे कहा था इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आपकी वर्तमान आय क्या है। आप केवल पच्चीस हज़ार रुपये महीना कमाते हैं और सिर्फ पाँच हज़ार रुपये पर मंथ की saving करके भी करोड़पति बन सकते हैं। जबकि यदि आप पचास हज़ार रुपये महीना भी कमाएं और अगर आप saving ठीक तरीके से करते हैं लेकिन इन्वेस्ट नहीं करते तो भी आप करोड़पति नहीं बन पाएंगे। और यदि आप लाखों में भी कमाएं और तब उसको निवेश भी ना करें, अपने खर्चे करते जाएं, अपने स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग को बढ़ाते जाएं, इसी इनकम के हिसाब से अपने खर्चों को मेंटेन करते जाएं, तो आप कभी भी करोड़पति नहीं बन सकते। इसीलिए power of compound interest को समझना बहुत ज़रूरी है। ये एट्थ वंडर तो है, लेकिन एट्थ वंडर केवल उनके लिए है जो इसके हिसाब से निवेश करते हैं।
फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स saving की पावर को समझें और saving के साथ साथ उस saving को राइट तरीके से इन्वेस्ट करें। और investing से रिलेटेड यदि आपके मन में कोई भी प्रश्न है तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं। और Mettas Club के इस यूट्यूब चैनल पर आपके लिए मैंने बहुत सारी वीडियोस यहाँ पर investing के लिए, Share Market के लिए, SIP के लिए बहुत सारी इन्फॉर्मेशन दी हुई है। उसके बावजूद आपके मन में जो भी प्रश्न है ना, तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर आप बता दें, ताकि आने वाली वीडियो में मैं आपके सवाल का जवाब दे सकूं। दोस्तों, अच्छी इनकम कमाने के साथ साथ saving जरूर करें और saving के साथ साथ investing जरूर करें, क्योंकि investing से ही ये डेफिनेशन प्रूव होती है कि let's your money work for you. अपने पैसे को काम पर लगाएं, क्योंकि दुनिया में सफलतम लोग अपने पैसे से काम कराते हैं। और यदि आप अपने पैसे को भी काम पर लगाते हैं तो आपका पैसा आपके लिए काम करता है, और आप दोनों मिलकर जब पैसा कमाते हैं तो बहुत जल्दी आप करोड़पति बन सकते हैं। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।